दोस्तों, गिल की कप्तानी में भारत की युवा टीम ने जिम्बाब्वे को चार एक से कुचलकर इतिहास लिखा। तो अब खुद कप्तान महेंद्र सिंह धोनी से लेकर विराट कोहली ने भी इन युवा सितारों को भारत का सुनहरा भविष्य बताते हुए सलाम ठोका है। तो वहीं पे शोएब अख्तर से लेकर मैक्सवेल जैसे सितारों ने भी अभिषेक, गिल से लेकर यशस्वी की जमकर तारीफ करते हुए जो कहा है, सच में इन युवा सितारों का सीना भी गर्व से चौड़ा हो गया। तो आखिर कैसे इन महान खिलाड़ियों ने किया टीम इंडिया की जीत को सेलिब्रेट, उन सबके दिलों को छू लेने वाला बयान तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि यशस्वी और AbhishekSharma मिलकर रोहित और कोहली की जगह ले पाएंगे या फिर नहीं? अपनी राय नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, जिम्बाब्वे के खिलाफ पांचवें टी ट्वेंटी में ऐसा भौकाल मचा कि पूरी दुनिया की आंखें फटी की फटी रह गई। जी हां, भारत के यंगिस्तान ने साबित कर दिखाया कि ऐसे ही नहीं कहा जाता, भारत दुनिया में तीन टीमें बनाकर कहीं भी जीत कर आ सकती है। shubmanGill की कप्तानी वाली युवा ब्रिगेड ने इस बात पर अब मुहर भी लगा दी है, जहां जिम्बाब्वे के खिलाफ पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में भारत के चार युवा सितारों ने अपना डेब्यू किया और अपने डेब्यू पर ही ऐसा पराक्रम दिखा दिया कि पूरी दुनिया उन्हें सलाम करने लगी। भले ही पहला टी ट्वेंटी मैच भारत हारी हो, लेकिन उसके बाद इन सितारों ने ऐसी तगड़ी वापसी करी कि दूसरे मैच में अभिषेक ने शतक ठोक दिया, तीसरे मुकाबले में गिल और ऋतुराज के नाम रहा, चौथे टी ट्वेंटी में यशस्वी का बल्ला बोला, तो वहीं पे पांचवें टी ट्वेंटी में संजू और mukesh kumar के नाम से ही जिम्बाब्वे थर-थर कांप उठा और भारतीय टीम ने चार एक से ये टी ट्वेंटी सीरीज अपने नाम कर ली और ऐसा करिश्मा कर दिया है कि उनकी ये ऐतिहासिक जीत इतिहास के पन्नों में सुनहरे अक्षरों में लिखी जा चुकी है, जिसकी गूंज तो अब पूरे क्रिकेट जगत में सुनाई दे रही है। जहां एक तरफ धोनी और कोहली उनकी तारीफों के कसीदे पढ़ने से थक नहीं रहे, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया से लेकर पाकिस्तान के भी कई बड़े बड़े खिलाड़ियों ने इस टीम को सराखों पर बिठाया है। जी हां दोस्तों, सबसे पहले खुद महेंद्र सिंह धोनी ने उन्हें सलाम ठोकते हुए बड़ा बयान दिया और कहा कि अब मुझे लग रहा है कि भारत का फ्यूचर सुरक्षित हाथों में है। सच में जब रोहित और कोहली ने संन्यास का ऐलान किया तो मुझे लगा था कि कहीं हमारे खिलाड़ी लापरवाही ना कर दे, लेकिन उन्होंने मुझे गलत साबित किया। यशस्वी जायसवाल, AbhishekSharma, shubmanGill, Ruturaj और जितने भी युवा खिलाड़ियों ने सीरीज में जलवा दिखाया वो सब कमाल के हैं। हम सबको उन पर गर्व है। हम सबको प्राउड हो रहा है कि भारत में इतना टैलेंट है कि बिना अनुभव के भी वो जिम्बाब्वे जैसी टीम को इतनी आसानी से हरा सकते हैं। वेल डन गाइस, आप बेस्ट हैं। तो केवल वही नहीं, खुद किंग कोहली ने भी टीम इंडिया को बधाई देते हुए कहा कि भारत का फ्यूचर बहुत ब्राइट है, जो शुभमन और संजू और यशस्वी जैसे सितारों के कंधों पर है। ये एक ऐतिहासिक मोमेंट है। उन्होंने बैटिंग और बॉलिंग को इतना आसान दिखाया जैसे कि वो कोई वीडियो गेम खेल रहे हों।
इंडिया के यंग टैलेंट की बराबरी कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि उनमें जो आग है वो दुनिया में कहीं नहीं है। बस इसीलिए तो मैंने बिना किसी टेंशन के संन्यास ले लिया, क्योंकि मुझे पता था कि ये भारत की बागडोर अपने कंधों पर संभालने के लिए तैयार है। वहीं शोएब अख्तर भारत की जीत के बाद काफी खुश नजर आए। उनका कहना था कि अगर टीम इंडिया की ये बी टीम भी अगर वर्ल्ड कप खेलती तो वो जीत जाती, इतनी मजबूत है ये टीम इंडिया की। ये बी टीम तो पाकिस्तान की मेन टीम से भी कई गुना ज्यादा अच्छी है। वहीं टीम इंडिया के बल्लेबाजों की तो सबने तारीफ की है, लेकिन मैं उनके गेंदबाजों की तारीफ करना चाहूंगा। उन्होंने इस पूरे सीरीज में शानदार गेंदबाजी की और हर मैच में जिम्बाब्वे को कम स्कोर पर रोका। खास करके Ravi Bishnoi और WashingtonSundar ने शानदार गेंदबाजी की है। इतना ही नहीं, ग्लैन मैक्सवेल ने तो ये तक कह दिया। इसीलिए तो इंडिया के टैलेंट की इतनी तारीफ की जाती है, चाहे AbhishekSharma की सेंचुरी हो, चाहे कप्तान गिल की बैटिंग या फिर यशस्वी जायसवाल और संजू सैमसन की पावर हिटिंग ही क्यों ना हो। उन्होंने जिम्बाब्वे जैसी बड़ी टीम को हराया है, जैसे उनसे खिलवाड़ कर रहे हों, और ये सब I P L का ही नतीजा है। I P L में इन सब ने इतनी खतरनाक बैटिंग करी थी कि उन्हें इंटरनेशनल मुश्किल ही नहीं लगा और टीम इंडिया की बी टीम ने इतिहास लिख दिया। सच में टैलेंट के मामले में इंडिया का कोई मैच नहीं है। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि इस जीत का सबसे बड़ा हीरो कौन था? अपनी कीमती राय नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।